जब देवरा की पोस्पोन की खबार आई थी तो काफी लोग सोसल मीडिया पर लिख रहे थे कि शायद अब पुस्पा टूग रिलीडेर चेंज होगी क्योंकि देवरा भी एक बड़ी फिल्म है और इसलिम को किसी बड़े फैस्टिवल पर ही रिलीज किया जाएगा और अगर पुस्पा टू पोस्पोन नहीं होगी तो फिर देवरा और पुस्पा टू 15 अगर्स को क्लैश होगी जी हां देवरा वर्सस सिंगहम 3 लेकिन सवाल यह है कि क्या सच में ऐसा होगा भाइ आज पुस्पा की मेकर्स ने कहा है कि जिसको आना है आ जाओ हम 15 अगर्स को ही तो continue आ रही है लेकिन सिंखम के makers की तरफ से अभी कोई नई अपडेट नहीं आई है और सज कहों तो मुझे आसा लगता है कि सिंखम तरी 15 अगस को नहीं आएगी क्योंकि अगर आनी होती है तो अभी तक कोई ना कोई अपडेट जरूरा थी देखते हैं सिंखम के makers की तरफ से ओफिशल अपडेट कब तक आती है प्रोडूर्शर सिधार दानन ने पिंगविला से बात करते हुए कहा है कि रेंबो फिल्म के लिए हमारे पास कुछ एकसाइटिंग प्लान है और मुझे लगता है कि एक महिने के अंदर आप सुनेंगे कि हम रेंबो फिल्म के लिए क्या सिधार दानन का है तो रेंबो फिल्म से जोरी कुछ बड़ी अपडेट आने वालै कुछ दुनों में अनाउंस होगी देखते हैं आगे क्या होता है पिछली दिनों हमने आपको बताया था कि डाइक्टर राके सोम परकास महरा करन की उपर एक फिल्म बनाने जा रहे हैं जिसमें सूरिया करन की रोल में नज़र आएंगे इस फिल्म की कहानी महाभारत के इद्गित घूमती हुए नज़र आएगी जिसे करन की रंजरिये से दिखाये जाएगा ये एक बड़े बजट की पैन इंडिया फिल्म होगी जिसे फरहान अक्तर और इते सिध्वानी प्रोडूर्श करेंगे तो करन फिल्म से जुड़ी एक बड़ी अपडेट आ रही है जहां कहा जा रहा है कि सिल्म में सूरिया के साथ जानवी कपूर नज़र आएंगी जी हाँ जानवी कपूर एक और पैन इंडिया फिल्म में नज़र आएंगी करन फिल्म का प्रिपोड़क्शन स्टार्ट हो गया है और आने वाले कि जुड़ी में सिल्म की ओफिशल एनाउस्मेंट की जाएगी एक और बड़ी खबर ये है कि टैनेट फिल्म के एक्टर जॉन डेविड वॉसिंग्टन कैंग दा कॉंकरर की रोल में नज़र आएंगे MCO में कैंग दा कॉंकररर का रोल जंटर मेजर कर रहे थे लेकिन वेक एक केश के वज़ासे मारोली स्टूदियो ने उन्हें बाहर कर दिया है तो जब जमन डेविड वॉसिंग्टन के आने वाली फिल्मों में कैंग दा कॉंकरर के रोल में नज़र आएंगे डाइटे जेम्स गन ने कहा है कि सुपरमेन लेजेसी सुपरमेन के ओरिजिन स्टोरी को फोकस नहीं करेगी इसके इलावा उन्होंने ये भी कहा है कि सलिम में बैटमेन नहीं होगा क्योंकि बैटमेन इस कहानी में नहीं है यानि कि यहां हम सुपरमेन की एक नई कहानी देखने वाले हैं अब जेम्स गन ऐसी कौन सी कहानी लेके आ रहे हैं तो भाई वो हमें फिल्म आने पर ही पता चलेगा वैसे जेम्स गन मरा रहे हैं तो भाई कुछ तो खास होगा ही सुपरमैन लेजेसी की सुटिंग आने वाले कुछ दिनों में स्टार्ट होगी और ये फिल्म जुलाई दो हजार पचीस में रिलीज होगी रश्मिका मंदना ने विकी कौसल की फिल्म छावा की सुटिंग कम्पलीट कर ली है छावा एक पिरेड अक्षन ड्रामा फिल्म है जिसे लक्षम उत्रेकर डारेकर ही है इसलिम की कहानी संबाजी महराज के उपर बेजड होगी जिसमें विकी कौसल संबाजी महराज और रश्मिका मंदना ये सुबाई के रोल में नज़राएंगी रश्मिका मंदना ने अपने सोसल मीडिया पर एक नोट शेर किया है जिसमें उन्हों लिखा है कि मेरी सुटिंग दो दिन पहले खतम हो गई थी लेकिन मुझे ये सुखार करने में दो दिन लग गए उसके इलावा उन्होंने फिल्म के क्रू मेंबर के साथ डारेक्टर और विकी कौसल की तारिफ की है विकी कौसल की ये फिल्म 6 दिसंबर को सनमा घरों में रिलीज होगी गोपी चंद के आने वाली फिल्म भीमा की रिलीज डेट कनफरम हो गई है भीमा एक आक्शन ड्रामा फिल्म है जिसमें गोपी चंद एक पुलीस ओफिसर के रोल में नज़र आएंगे टीजर काफी अच्छा है तो देखते हैं फिल्म की कहानी कैसी होती है ये फिल्म 8 मार्च को सनमा घरों में रिलीज होगी हॉलिवड की सबसे पॉबलर एनिमेटर फ्रेंचाईज डेस्पैक बलमी को तो आप सब ने देखाई होगा तो इसका चौथा पाट आ रहा है और आज इसके ओफिशल ट्रेलर को रिलीज क्या गया है यहां इस्ट्रेलर में आप गुरू और मिनियन्स को अपने वही चुलबले अंदाज में कॉमेडी करते हुए देख सकते हैं ट्रेलर को देख का लग रहा है कि इसलिए में भी हमें काफी ज़्यादा कॉमेडी देखने को मिलेगी डेस्पेक में 4 जुलाई के महिने में सरमा घरों में रिलीज होगी वैसे कि आपने मिनियन्स की पिछली फिल्मों को देखा है अगर देखा है तो मिनियन्स की फिल्में आप सबको कैसी लगी है हमें कमेंट में ज़रू बताएं वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ भी फेस्बूक, वर्टसब, टुटर पर जरू शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब करना तो बिल्कुल न भूलें धन्यवाद